हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास 10th Physics के chapter light reflection and refraction का एक और न्यू टॉपिक, और वो न्यू टॉपिक है laws of refraction. Previous sessions में हमने लाइट के Refraction के ऊपर बात करी है। मैंने आपको समझाया था कि एग्जैक्टली लाइट किस तरह से रिफ्रैक्ट करती है और लाइट के Refraction का रीज़न क्या होता है, आखिर लाइट क्यों रिफ्रैक्ट करती है, इस सवाल का जवाब भी मैंने आपको दे दिया था। इनफैक्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के भी कॉन्सेप्ट को समझ लिया था। तो कहने का मतलब यह है कि refraction of light and refractive index, इन दोनों ही कॉन्सेप्ट्स को पढ़ने के बाद, समझ लेने के बाद अब हम इतने सक्षम बन चुके हैं कि अब हम समझ सकते हैं क्या laws of refraction को। और इसीलिए इस सेशन में आज मैं आपको पढ़ाऊंगी laws of refraction, और बस यही है हमारे आज के इस सेशन का टारगेट। होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। तो अब एक काम करते हैं, अपने इसी टारगेट को अचीव करने के लिए आइए हम करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर आज हम बात करेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे laws of refraction को। ओके, चलो आ जाओ बच्चों, कहानी शुरू हम करते हैं आज के हमारे सेशन की। अच्छा, अगर आपको याद हो तो प्रीवियस सेशंस में जब हम लाइट के Reflection के ऊपर बात कर रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि बेटा जब भी लाइट रिफ्लेक्ट करती है तो वो ऐवें ही रिफ्लेक्ट नहीं करती है। कहने का मतलब ये है कि जब भी लाइट रिफ्लेक्ट करती है तो वो कुछ रूल्स को या बोल सकते हो कि कुछ लॉस को, सर्टेन लॉस को फॉलो करके ही रिफ्लेक्ट करती है। कि आपने बोल दिया कि देखो मैम लाइट रिफ्लेक्ट कर रही है तो वो ऐवें ही रिफ्लेक्ट नहीं कर जाएगी। हमेशा बेटा Reflection के दौरान लाइट कुछ रूल्स को, कुछ लॉस को फॉलो करती है। हमेशा लाइट का Reflection सर्टेन लॉस को फॉलो करके ही होता है और उन्हीं लॉस को अपन बोल देते थे क्या, laws of refraction. याद आया कि नहीं आया? अपन पढ़ चुके हैं ना कि जब भी लाइट का Reflection होगा सर्टेन लॉस को फॉलो करके होगा और उन्हीं लॉस को अपन बोल देते थे प्यार से laws of reflection. सिमिलरली बेटा जब भी, अब अपन बात कर रहे हैं लाइट के Refraction की, तो जब भी लाइट का Refraction होगा, जब भी लाइट रिफ्रैक्ट करेगी तो कुछ नियमों को, कुछ रूल्स को, या आप बोल सकते हो कि कुछ लॉस को फॉलो करके ही लाइट रिफ्रैक्ट करेगी। यूं ही नहीं कि बस ऐवें ही Refraction था तो हाँ हो गया, लाइट रिफ्रैक्ट हो गई, नहीं, हमेशा कुछ नियम फॉलो किए जाएंगे, कुछ लॉज फॉलो किए जाएंगे Refraction के दौरान, और इसीलिए उन लॉज को अपन बोल देते हैं क्या, laws of refraction.
ठीक है, अब तुम्हें लगेगा कि मैम ना जाने हमें कितने लॉज पढ़ने होंगे laws of refraction के नाम पर, तो बेटा घबराने की या टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। दो ही होते हैं लॉज, laws of refraction. तो आ जाओ मैं एक एक करके आपको दोनों ही लॉज समझा देती हूँ। ठीक है, चलो आ जाओ। उसके पहले थोड़ी सी चित्रकारी यहाँ पर हम कर लेते हैं। देखो सबसे पहले बेटा हमारे पास ना दो मीडियम होने चाहिए। अरे भाई अपन लाइट के Refraction की बात कर रहे हैं ना, तो दो मीडियम तो होने ही चाहिए ना भाई। लाइट के Refraction से मतलब क्या होता है, अपन पढ़ चुके हैं ना लाइट का Refraction क्या होता है। तो आप मुझे बताओ कि लाइट के Refraction का एग्जैक्टली मतलब क्या होता है कि जब भी लाइट अपने प्रोपोगेशन या अपनी ट्रैवलिंग के दौरान अपने ओरिजिनल पाथ से भटक जाती है, डेविएट हो जाती है या बेंड हो जाती है, तो लाइट की बेटा उसी बेंडिंग को फ्रॉम इट्स ओरिजिनल पाथ हम क्या बुलाते हैं कि देखो लाइट का Refraction हो गया है, लाइट रिफ्रैक्ट हो गई है, है ना। लाइट की जो बेंडिंग होती है ना उसके ओरिजिनल पाथ से, उसी को अपन बोल देते हैं क्या कि देखो यहाँ पर लाइट का Refraction हो गया है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा ऐसी क्या मजबूरी थी लाइट की कि उसे अपने ओरिजिनल पाथ से बेंड होना पड़ा, कोई दूसरा रास्ता पकड़ना पड़ा, कोई दूसरा रूट उसको पकड़ना पड़ा, क्या मजबूरी हो गई लाइट की? तो लाइट बोलेगी कि यार देखो ऐसा है, मैं एक मीडियम में ट्रैवल कर रही थी, ठीक है, हमने लाइट से ही पूछ लिया, तुमसे क्या पूछना, तुम्हें तो पता ही होगा, हमने लाइट से ही पूछ लिया कि लाइट जरा बताओ कि तुम्हारी क्या मजबूरी थी कि तुम्हें अपने ओरिजिनल पाथ से डेविएट होना पड़ा, बेंड होना पड़ा, नया रास्ता पकड़ना पड़ा। तो लाइट ने बोला कि यार देखो ऐसा है कि मैं ना एक मीडियम में ट्रैवल कर रही थी, मैं एक मीडियम में प्रपोगेट कर रही थी और तब तक कोई दिक्कत नहीं आई, कोई भी दिक्कत नहीं आई, पर हुआ क्या अचानक से ट्रैवल करते करते मेरे रास्ते में एक दूसरा मीडियम आ गया। यानी कि आप ऐसा समझ लो कि इनिशियली जो लाइट है वो मीडियम ए में ट्रैवल कर रही थी और जब तक वो मीडियम ए में थी तब तक कोई भी दिक्कत नहीं थी, वो अपने ओरिजिनल पाथ से ज़रा भी डेविएट नहीं हुई थी। पर फिर लाइट ने बोला कि भाई ट्रैवल करते करते हुआ क्या कि एक दूसरा मीडियम आ गया रास्ते में, बोले तो मीडियम बी आ गया। लाइट इनिशियली कहाँ थी, कहाँ ट्रैवल कर रही थी, मीडियम ए में। फिर क्या हुआ, अचानक से सामने रास्ते में दूसरा मीडियम आ गया, मीडियम बी आ गया। तो तुम्हें क्या लगता है लाइट डर जाएगी क्या कि ओ माय गॉड दूसरा मीडियम आ गया, मैं क्या करूंगी, मैं पलट के वापस चली जाऊंगी, मुझे नहीं पता कि दूसरे मीडियम में मुझे क्या करना है, ऐसा होगा क्या? नहीं, लाइट बोलेगी कि अरे भाई मेरा काम है ट्रैवल करना, प्रपोगेट करना, तो चाहे जो भी मीडियम हो मैं तो ट्रैवल कर जाऊंगी, मैं किसी की, मैं किसी से डरती थोड़ी ना हूँ। यानी कि लाइट ने बोला कि भाई इनिशियली मैं मीडियम ए में थी, अच्छा खासा ट्रैवल कर रही थी, रास्ते में आ गया क्या मीडियम बी, तो मैं क्या करूंगी, मैं मीडियम बी में भी चली जाऊंगी।
और लिटरली बेटा यही होता है कि जो लाइट है ना वो मीडियम ए से निकल के मीडियम बी में आ जाती है और मीडियम बी में वो मतलब अपनी ट्रैवलिंग को कंटिन्यू रखती है। ऐसा नहीं कि मीडियम बी में आकर के रुक गई है, नहीं, मीडियम बी में घुस करके बेटा वो अपनी जो ट्रैवलिंग है, अपना जो प्रपोगेशन है वो कंटिन्यू रखती है, मतलब कि वो वहां भी चलती है। तो हमने बोला कि ठीक है, अब तुम मीडियम ए में थी, रास्ते में मीडियम बी आ गया तो तुम उसमें भी चली गई, तो इसमें ओरिजिनल पाथ से डेविएट होने वाली बात कहाँ से आ गई, क्या बड़ी बात हो गई? तो लाइट ने बोला कि अरे भाई तुम्हारे लिए कहना आसान होगा कि क्या बड़ी बात हो गई, लेकिन मेरे लिए ये लिटरली बहुत बड़ी बात है। क्यों? क्योंकि जब ट्रैवलिंग के दौरान मेरा मीडियम चेंज हुआ ना, तो मीडियम चेंज होने से अरे मेरी स्पीड बदल गई यार। लाइट ने बोला कि आपके लिए कहना आसान होगा मैम कि तो क्या बड़ी बात हो गई कि अगर तुम्हारा मीडियम बदल गया तो इसमें डेविएट होने वाली बात कहाँ से आ गई? तो लाइट ने बोला कि मैम पर मेरे लिए तो ये बहुत बड़ी बात थी। क्यों? क्योंकि जब प्रोपोगेशन के दौरान मेरा मीडियम चेंज हुआ, मैं मीडियम ए से मीडियम बी में गई, तो इस मीडियम चेंज के कारण मेरी स्पीड भी चेंज हो गई। और स्पीड बदलने से तुमको पता है कि या तो स्पीड बढ़ेगी, है ना। स्पीड के चेंज होने का मतलब क्या है? मैं बोल रही हूँ कि मीडियम के बदल जाने से लाइट की स्पीड चेंज हो गई है। तो ये लाइट की स्पीड बेटा चेंज होने से मतलब क्या है कि या तो स्पीड बढ़ भी सकती है या स्पीड लाइट की कम भी हो सकती है। वो डिपेंड करेगा कि कौन से मीडियम से लाइट कौन से वाले मीडियम में गई है। लेकिन अभी के लिए तो तुम इतना समझ ही सकते हो कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ तुमसे कि जब मीडियम चेंज होगा तो बेटा लाइट की जो स्पीड है वो चेंज हो जाएगी, और जहां लाइट की स्पीड चेंज हुई, जैसे ही लाइट की बेटा स्पीड चेंज होगी, लाइट बोलेगी कि देखो ऐसा है, हम तो हैं महापंक्चुअल, हम अपने डेस्टिनेशन पर एग्जैक्ट टाइम पर पहुंचना चाहते हैं, एग्जैक्ट टाइम पर, ना समय के पहले ना समय के बाद। तो क्योंकि दूसरे मीडियम में आकर के हमारी स्पीड चेंज हो गई और इस, इसके चलते हमें अपने ओरिजिनल पाथ से भटक करके, डेविएट होकर के, बेंड होकर के एक दूसरा रास्ता पकड़ना पड़ेगा ताकि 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 हम अपने जो डेस्टिनेशन है उसके ऊपर टाइम पर पहुंच सकें। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट बेटा अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। बस एक रिकैप मैं आपको दे देती हूँ हर बार, ताकि आप जो भी टॉपिक्स चल रहे हैं, ठीक है, उनकी थ्योरी को आप आपस में रिलेट कर पाओ कि जैसे ही लाइट का मीडियम चेंज हुआ उसकी स्पीड बदल गई, और क्योंकि स्पीड बदल गई तो लाइट ने बोला कि भैया अपने डेस्टिनेशन तक समय पर पहुंचने के लिए मेरी मजबूरी हो जाती है कि मैं अपने ओरिजिनल पाथ को छोड़ करके एक नया रास्ता पकड़ूं, मतलब कि बेंड हो जाऊं, डेविएट हो जाऊं। और जहां मैं बेंड हुई, यानी कि जहां लाइट की बेंडिंग हुई, अपन बोल देते हैं कि देखो क्या हुआ है, लाइट रिफ्लेक्ट कर गई है, लाइट का Refraction हो गया है, ठीक है। अब क्योंकि हम बात कर रहे हैं laws of refraction की, हम लाइट के Refraction की बात कर रहे हैं बेटा, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर हमारे पास दो मीडियम तो होने ही चाहिए, है ना। आ जाओ, तो ये हो गया अपना मीडियम ए या मीडियम वन डाल देते हैं, ठीक है। ये हो गया अपना मीडियम वन और ये हो गया अपना मीडियम टू, ठीक है, मीडियम वन एंड मीडियम टू। और इनको सेपरेट करने वाली ये जो बाउंड्री है इसको अपन क्या बोल देते हैं, इंटरफेस बोल देते हैं, ठीक है। चलो यहाँ पर हम स्पेसिफाई भी कर देते हैं कि मीडियम वन जो है ये एक रेयरर मीडियम है और मीडियम टू एक डेंसर मीडियम है। सब कुछ यहाँ पर बेटा हम स्पेसिफाई करते हुए आगे बढ़ रहे हैं कि मीडियम वन, मीडियम टू ये एक रेयरर मीडियम है, ये एक डेंसर मीडियम है, और दोनों को सेपरेट करने वाली जो मार्जिन है, जो बाउंड्री है, उसको अपन बोल देते हैं क्या, इंटरफेस, ठीक है। अब देखो हो क्या रहा है, लाइट आ रही है बेटा, ठीक है, लाइट आ रही है, आ कहाँ से रही है, वो आ रही है, मतलब आप ये समझ लो कि लाइट जो है वो इनिशियली ट्रैवल कर रही थी या प्रपोगेट कर रही थी मीडियम वन में। ये देखो कुछ इस तरीके से बेटा लाइट जो है मीडियम वन में ट्रैवल कर रही थी, प्रपोगेट कर रही थी, चल रही थी, चल रही थी, चल रही थी, चल रही थी, और हुआ क्या, अचानक से दूसरा मीडियम उसके रास्ते में आ गया। यानी कि आप बोल सकते हो कि वो इंटरफेस पे आकर के लाइट जो है वो गिर गई है, ठीक है। तो ये जो लाइट रे आ रही है बेटा, इसको मैं इंसिडेंट लाइट रे बोल सकती हूँ। कोई बच्चा बुरा तो नहीं मानेगा कि मैम आपने ऐसे कैसे बोल दिया। देखो मैं सब कुछ समझा समझा करके ही तुम्हें आगे पढ़ा रही हूँ चीजें, ठीक है। तो ये बेटा लाइट रे है जो मीडियम वन में इनिशियली ट्रैवल कर रही थी, और हुआ क्या, आ गया इंटरफेस, तो ये इंटरफेस पे आकर के इस पॉइंट पर गिर गई। तो क्यों ना अब मैं इसको इंसिडेंट लाइट रे बोल दूं, तो ये हो जाएगी बेटा, यहां साइड में लिख देती हूं इंसिडेंट लाइट रे, ठीक। अभी मैंने laws of refraction पढ़ाने शुरू नहीं करे हैं, क्योंकि उनको पढ़ाने के पहले कुछ बेसिक्स हैं वो क्लियर करने होंगे तुम्हारे, तब जा करके तुम laws of refraction को समझ पाओगे, ठीक है। अब जिस पॉइंट पे आकर के गिरी है ना इंटरफेस के, जिस पॉइंट पर आकर के ये लाइट रे गिरी है, उस पॉइंट को अपन बोल देते हैं क्या, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, ये हो जाएगा पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, है ना। इंटरफेस के जिस पॉइंट पे आकर के ये गिर गई है उसको अपन ने बोल दिया पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। अब क्या करेंगे अपन, इसी पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर एक नॉर्मल ड्रॉ कर देंगे। नॉर्मल सबको पता है क्या होता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, पिछले जन्म से, <laughs> मतलब कि Reflection जब अपन पढ़ रहे थे ना तब से मैंने बताया हुआ है ना कि नॉर्मल क्या होती है। तो बस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे बेटा हम क्या करेंगे, एक सुंदर सा प्यारा सा नॉर्मल कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे। थोड़ा सा टेढ़ा तो नहीं बन गया ये, हम्म, चलो एक काम करते हैं फिर से बना देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
यार अभी भी ये थोड़ा सा टेढ़ा ही है, हम्म, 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 अब फिर भी ठीक है। स्केल नहीं है ना मेरे पास, इसलिए वो थोड़ा सा ऊपर नीचे बन जाता है, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे बेटा हमने क्या करा है, ऐसा नॉर्मल ड्रॉ कर दिया है, ठीक है। अब देखो लाइट आ कैसे रही थी, कुछ इस तरीके से, जाना उसको कैसे था, जाना उसको बेटा कुछ इस तरीके से था। भाई लाइट की तो टेंडेंसी होती है ना, उसका तो नेचर ऐसा होता है कि लाइट बोलती है कि भाई मैं ना अपने ओरिजिनल पाथ से, अ, ज़रा भी डेविएट नहीं होना चाहती हूँ, ज़रा भी मैं बेंड नहीं होना चाहती हूँ। ये ओरिजिनल टेंडेंसी होती है लाइट की, ठीक है। तो लाइट को बेटा, लाइट आ ऐसे रही थी और जाना उसको ऐसे था, लेकिन मजबूरी, क्या मजबूरी, अरे देखो ना मीडियम चेंज हो गया ना भाई, लाइट जो है अपनी इंसिडेंट लाइट रे जो है वो इंटरफेस पे आकर के तो गिरी गई है। अब क्या होगा, वो देखेगी कि भैया आगे तो क्या है, दूसरा मीडियम शुरू हो गया, तो क्या वो डर के वहां से निकल भागेगी क्या, रिफ्लेक्ट हो जाएगी क्या? नहीं, लाइट बोलेगी कि चाहे मेरे रास्ते में कितने भी मीडियम क्यों ना आ जाएं, मैं सबको क्रॉस कर लूंगी, मैं डरूंगी नहीं। तो लाइट होगा क्या बेटा, इंटरफेस पे आकर के गिरी तो है, ये इंसिडेंट लाइट रे आप बोल सकते हो कि इंटरफेस पे आके गिरी तो है, और अब क्या होगा, धीरे से ये मीडियम टू में भी आ जाएगी, मीडियम टू में भी आ जाएगी, कुछ इस तरीके से। ये देखो, हम्म, कुछ इस तरीके से मीडियम टू में आकर के, नहीं डॉटेड नहीं, हाँ मीडियम टू में आकर के बेटा ये ट्रैवल करने लग जाएगी। ऐसा नहीं कि रुक जाएगी कि अरे मैं तो रुक गई, नहीं, आई है तो बकायदा क्या करेगी, अपनी जो ट्रैवलिंग है, जो अपना प्रोपोगेशन है वो कंटिन्यू रखेगी ना, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो अब देखो आप, लाइट आ ऐसे रही थी, जाना उसको ऐसे था, लेकिन अब देखो लाइट एग्जैक्टली जा कैसे रही है। मैंने क्या बोला, जा ऐसे रही थी, मतलब लाइट जो है वो आ ऐसे रही थी, जाना उसको ऐसे था, जाना उसको ऐसे था, लेकिन अब वो जा कैसे रही है बेटा, वो ऐसे जा रही है। यानी कि ये क्या था, ये था लाइट का ओरिजिनल पाथ जिसको कि उसे फॉलो करना चाहिए था टेक्निकली, लेकिन फिर क्या हुआ, वो अपने ओरिजिनल पाथ से बच्चों डेविएट हो गई। ये देखो अब वो ऐसे जा रही है, ये उसका ओरिजिनल पाथ था और अब वो जा ऐसे रही है, मतलब कि लाइट अपने ओरिजिनल पाथ से क्या हुई है, डेविएट हुई है। अरे बेंडिंग हो गई कि नहीं हो गई? और इसी लाइट की बेंडिंग को अपन क्या बोल देते हैं, लाइट का Refraction. तो बेटा ये जो लाइट रे है इसको मैं रिफ्रैक्टेड रे बोल सकती हूँ। भाई Refraction हो गया ना, बेंडिंग हो गई लाइट रे की उसके ओरिजिनल पाथ से, तो अब Refraction हो चुका है, तो मैं इस लाइट रे को रिफ्रैक्टेड रे बोल दूं, तुम बुरा तो नहीं मानोगे? तो ये बन गई बेटा रिफ्रैक्टेड रे।
ये बन गई रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पर हम स्पेसिफाई कर चुके हैं ऑलरेडी कि ये रेयरर और ये डेंसर मीडियम है, तो लाइट जो है बेटा अपनी रेयरर से डेंसर मीडियम में आई है, तो जाहिर सी बात है रेयरर से डेंसर मीडियम में जब लाइट आती है तो होता क्या है भाई, लाइट जो है ना वो कम ट्रैफिक वाले रीजन से या कम ट्रैफिक वाले मीडियम से ज़्यादा ट्रैफिक वाले मीडियम में लाइट जब आ जाती है तो बेटा यहाँ पर आकर के उसकी स्पीड क्या होगी, अरे कम होगी कि नहीं होगी? हाईवे वाली रोड से तुम अपने घर के पीछे जो गली चलती है तुम वहां आ गए हो, तो तुम्हारी गाड़ी की जो स्पीड है वो अपने आप कम नहीं हो जाएगी क्या? क्योंकि हाईवे वाली रोड पर तो ट्रैफिक बहुत कम होता है, वहां तुम क्या करते हो, धूम मचाले धूम मचाले करते हुए गाड़ी निकाल लेते हो। और जहां तुम वापस लौट के आए कहाँ, अपने घर में, अपने घर के जो पीछे सड़क जाती तुम जहां वहां आए तो बस ट्रैफिक तुम्हें वहां पर इतना ज्यादा मिला कि तुम्हारी गाड़ी की स्पीड अपने आप कम हो गई। बस यहाँ पर भी तो वही खेल हुआ है कि जहां लाइट रेयरर से डेंसर मीडियम में आई उसकी स्पीड क्या होगी बेटा, कम हो जाएगी, स्पीड कम हो जाएगी, सबको पता होना चाहिए, स्पीड कम हो जाएगी। और जहां स्पीड कम हुई लाइट ने बोला कि अरे यार अगर ऐसे तो मेरी स्पीड कम हो गई तो फिर तो मैं अपने डेस्टिनेशन पर लेट हो जाऊंगी ना पहुंचने में, मैं लेट नहीं होना चाहती। इसलिए उसने क्या करा, उसने बोला कि कोई बात नहीं, मैं दूसरा रास्ता पकड़ूंगी। दूसरा रास्ता बोले तो शॉर्टकट, शॉर्टकट बोले तो लाइट की बेंडिंग तो हुई है बेटा, लेकिन कहाँ हुई है, टुवर्ड्स द नॉर्मल। आप बोलोगे कि मैम यहाँ पर जो बेंडिंग हुई है वो टुवर्ड्स द नॉर्मल क्यों हुई है? आप देखो ना, लाइट को जाना ऐसे था लेकिन अब वो कैसे जा रही है, ऐसे जा रही है, तो बेंडिंग कहाँ हुई है, नॉर्मल की तरफ हुई है। आप बोलोगे कि मैम ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा जब भी लाइट रे नॉर्मल की तरफ बेंड होकर के जाती है ना तो उसको अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए छोटा रास्ता मिल जाता है। नॉर्मल की तरफ यदि बेंड होकर के लाइट रे जाती है ना तो उसको छोटा रास्ता मिल जाता है, दैट्स इट। ठीक है, चलो तो बेंडिंग कहाँ हुई है, टुवर्ड्स द नॉर्मल। बेंडिंग कहाँ हुई है, टुवर्ड्स द नॉर्मल. ठीक है, अब आ जाओ अपन सारे एंगल्स मार्क कर देते हैं। इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का यहाँ पर जो एंगल बना है बेटा, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का यहाँ पर जो एंगल बना है उसको क्या बोलेंगे अपन, सबको पता है, रिफ्लेक्शन के टाइम से पढ़ते आ रहे हैं बेटा, इसको अपन बोलते हैं angle of incidence, angle between incident ray and normal. ठीक है, सिमिलरली रिफ्रैक्टेड रे, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का जो एंगल बना है इसे अपन क्या बोलेंगे, एंगल ऑफ Refraction. भाई रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का जो एंगल बनता है उसको अपन बोलते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। यहाँ पर हमारे पास रिफ्लेक्शन तो हो नहीं रहा, Refraction हो रहा है, तो रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का एंगल क्या कहलाया जाएगा बेटा, एंगल ऑफ Refraction. ठीक है, तो तुम्हें ये चीजें, ये सब चीजें समझ में आ गई कि ये हो गई अपनी इंसिडेंट रे, ये हो गई रिफ्रैक्टेड रे, ये हो गई नॉर्मल, इनके बीच का एंगल कहलाया जाएगा angle of incidence, refracted ray and normal के बीच का एंगल कहलाया जाएगा एंगल ऑफ Refraction.
समझ में आई बात? चलो अब अपन पढ़ते हैं laws of refraction, जो अपना मेन टॉपिक था बेटा, उसके ऊपर अपन वापस से आते हैं। Laws of refraction. देखो पहला लॉ जो है वो बड़ा ही आसान सा है, कतई तुम्हें उसमें दिक्कत नहीं होने वाली है। देखो फर्स्ट लॉ ये बोलता है कि incident ray, normal and refracted ray तीनों की तीनों सेम प्लेन पर लाई करती हैं। बेटा ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला, फर्स्ट लॉ ऑफ Refraction ये बोलता है कि incident ray, normal and refracted ray तीनों की तीनों सेम प्लेन पर लाई करती हैं। आप बोलोगे कि मैम ऐसा ही कुछ तो हमने पहले भी कहीं सुन रखा है। कहाँ सुन रखा है मैम? जब अपन पढ़ रहे थे ना laws of refraction, तो आपने पहला लॉ ऐसे ही बताया था कि इंसिडेंट रे, नॉर्मल एंड वहां पर क्या थी, रिफ्लेक्टेड रे, ये तीनों की तीनों सेम प्लेन पर लाई करती हैं। और आप अभी भी हमको वही चीज पढ़ा रही हो। हाँ तो अब भाई जो लॉज हैं वो तो मुझे पढ़ाने ही पड़ेंगे ना। यहाँ पर पहला लॉ ऑफ Refraction क्या बना कि incident ray, normal and refracted ray, refraction हो रहा है ना इसलिए refracted ray, they all lie on the same plane, same plane पर ये लाई करते हैं। जैसे कि अगर मैं आपको समझाऊं, देखो ये दो प्लेन तुमको दिख रहे होंगे, देखो बेटा ये दो प्लेन तुमको दिख रहे होंगे, देखो कुछ इस तरीके से, एक ये वाला प्लेन दिख रहा है तुमको और एक ये वाला प्लेन दिख रहा है तुमको। तुमको दो प्लेन दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहा है? एक ये वाला और एक ये वाला, ठीक है। इसको मैं ऐसे ऊपर उठा देती हूँ, ये एक ये वाला प्लेन और एक ये वाला प्लेन, ठीक है। तो पहला लॉ ऑफ Refraction ये बोलता है, फर्स्ट लॉ, कि भाई incident ray, normal and refracted ray, ये तीनों की तीनों at the point of incident same plane पर लाई करने चाहिए। यानी कि अगर इंसिडेंट रे ऐसे आ रही है, ठीक है, यदि इंसिडेंट रे कहाँ है बेटा, इस प्लेन पर है, तो नॉर्मल भी इसी प्लेन पर होनी चाहिए, रिफ्रैक्टेड रे भी इसी प्लेन पर होनी चाहिए। ये नहीं करना कि मैम देखो इंसिडेंट रे जो थी ना वो इस प्लेन पे थी, नॉर्मल भी चलो हमने क्या करा इसी प्लेन पर बना दिया, लेकिन जो रिफ्रैक्टेड रे है वो कहाँ आ गई, रिफ्रैक्टेड रे इस प्लेन पर आ गई। ऐसा नहीं होगा। या तुम बोलोगे मैम इंसिडेंट रे यहाँ थी, नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे कहाँ है, इन दोनों इन इस प्लेन पर है, ऐसा नहीं होगा। At the point of incidence तीनों incident ray, normal and refracted ray तीनों की तीनों सेम प्लेन पर लाई करेंगे। अब वो देखा जाएगा कि कौन सा प्लेन है, लेकिन प्लेन एक ही होगा कि अगर इंसिडेंट रे यहाँ है तो नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे भी इन्हीं प्लेन, इसी प्लेन पर होंगे, और अगर इंसिडेंट रे इस, इस प्लेन पर है तो नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे भी इसी प्लेन पर होंगे, प्लेन चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो ये बन गया क्या बेटा, पहला लॉ ऑफ Refraction. कितना आसान, एकदम बच्चों वाला। लिख दो यहाँ पर फर्स्ट लॉ ऑफ Refraction.
क्या बोलता है? Incident ray, normal and refracted ray all lie, all lie on the same plane. सब क्या होते हैं बेटा? सेम प्लेन पर लाई करेंगे, प्लेन चेंज नहीं होगा। ठीक है, चल अब अपन बात करते हैं सेकेंड लॉ ऑफ Refraction. क्या आप बोलोगे कि मैम इतने जल्दी सेकेंड लॉ आ गया? हाँ, इतने जल्दी सेकेंड लॉ आ गया, लेकिन सेकेंड लॉ बेटा थोड़ा सा तुम्हें समझाना पड़ेगा, और इसे समझाने के लिए, या ये बोल सकती हूँ मैं कि इसे समझने के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कॉन्सेप्ट यूज होता है, और इसीलिए मैंने तुम्हें पिछले लेक्चर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स समझा दिया था कि ताकि तुम्हें जो सेकेंड लॉ ऑफ Refraction है, टू बी टू बी स्पेसिफिक, वो तुम्हें अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, एक और चीज़ यहाँ पर मैं ऐड करना चाहूँगी बेटा, सेकेंड लॉ ऑफ Refraction को ना हम स्नेल्स लॉ भी बोलते हैं, हम स्नेल्स लॉ भी बोलते हैं। ठीक है, तो मान लो कि अगर एग्जाम में आ गया कि स्टेट स्नेल्स लॉ, तो कंफ्यूज मत हो जाना कि मैम ये स्नेल्स लॉ क्या होता है, हमने तो रिफ्लेक्शन के दो लॉज पढ़े हैं और Refraction के भी दो लॉज पढ़े हैं। तो बेटा जो सेकेंड लॉ ऑफ Refraction है ना, उसी को अपन बोल देते हैं क्या, स्नेल्स लॉ। ठीक है, चलो अब इसमें देखो होता क्या है, ये लॉ बोलता क्या है, स्नेल्स लॉ ये बोलता है कि भाई अगर गिवन पेयर ऑफ मीडिया आपने सेम रखे हुए हैं, कांस्टेंट रखे हुए हैं, तो फिर जो रेशियो होता है sine of angle of incidence to the sine of angle of Refraction, वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, it will remain constant. I repeat, Snell's law ये बोलता है कि अगर given pair of media constant है, सेम है, गिवन पेयर ऑफ मीडिया यदि सेम है, तो फिर the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of Refraction will remain constant. नहीं पल्ले पड़ी बात, मैं समझाती हूँ। यहाँ मान लो बेटा कि हम दो मीडिया ले रहे हैं, कौन से, फिक्स करना पड़ेगा। देखो लॉ खुद ही बोल रहा है कि मीडिया सेम रखो, कम से कम जो सेकेंड लॉ है तुम उसका जो पहला, जो फर्स्ट पार्ट है, जो फर्स्ट हाफ है वो तो याद रखो। सेकेंड लॉ क्या बोल रहा है, स्नेल्स लॉ क्या बोल रहा है कि if the given pair of media are kept same, अगर गिवन पेयर ऑफ मीडिया को हम सेम रखें तो यहाँ पर हमें जो दो मीडिया हम लेंगे ना बेटा, उसको हमें फिक्स करना पड़ेगा। तो मान लो कि हम एक मीडियम ले रहे हैं एयर और दूसरा मीडियम हम ले रहे हैं वाटर। ठीक है, चलो यहाँ आओ।
ये है एयर और ये है वाटर। और अब चाहे कुछ भी हो जाए बेटा, कुछ भी हो जाए, इनको आप चेंज नहीं करना। ये मत करना कि मैम अभी तो हमने फिलहाल पानी ले लिया है और अगले वाले एग्जाम्पल में तेल ले लेंगे, या अगले वाले एग्जाम्पल में वाटर की जगह ऑयल, ऑयल ले लेंगे, है ना, ऑयल की जगह डायमंड ले लेंगे, ग्लास ले लेंगे। नहीं, ये एयर है, ये वाटर है, तो आगे आने वाले एग्जाम्पल्स में भी बेटा ये मीडियम एयर ही रहेगा और ये वाला मीडियम वाटर ही रहेगा। गिवन पेयर ऑफ मीडिया बेटा हमें सेम रखने हैं, ठीक है। चलो अब देखो हुआ क्या, लाइट रे आ रही है कुछ इस तरीके से, इंसिडेंट लाइट रे आ रही है कुछ इस तरीके से। इनिशियली बेटा लाइट रे कहाँ ट्रैवल कर रही थी, इंसिडेंट रे कहाँ ट्रैवल कर रही थी, एयर में ट्रैवल कर रही थी। इंटरफेस पे आके टकराई, फिर क्या हुआ, पानी के अंदर आ गई। तो एक काम करते हैं, ये हो गई अपनी incident light ray. Point of incidence पर हम ये नॉर्मल ड्रॉ कर देते हैं और सीधे क्या बना देते हैं, रिफ्रैक्टेड रे बना देते हैं। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं कि मैम आपने लाइट का ओरिजिनल पाथ नहीं बनाया? अरे तुम ओरिजिनल पाथ मत देखो ना, तुम तो सिर्फ ये देखो कि लाइट पहले थी कहाँ, एयर में, अब कहाँ आ गई, पानी में। मतलब कि लाइट जो है बेटा वो रेयरर से डेंसर मीडियम में आ गई है, तो स्पीड कम हो जाएगी और इसलिए उसकी बेंडिंग कहाँ होगी, शॉर्टकट लेने के लिए टूवर्ड्स द नॉर्मल। तो यहाँ पर देखो ना, बेंडिंग होगी ना टूवर्ड्स द नॉर्मल। तो ये बन गई आपकी इंसिडेंट रे, ये बन गई नॉर्मल और ये बन गई आपकी रिफ्रैक्टेड रे। इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल क्या होगा बेटा, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल क्या होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस। और नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का जो एंगल होगा उसको अपन क्या बोलेंगे, एंगल ऑफ Refraction. ठीक है, अब हम क्या करेंगे बेटा, रेशियो निकालेंगे। रेशियो कैसा रेशियो, मतलब रेशियो बनाएंगे। कौन सा ratio, sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction. ये साइन वाले बेटा फंक्शन तुमने पढ़े होंगे ना मैथ्स में, टेंथ, टेंथ में आ गए हो तो टेंथ मैथ्स में वो होती ना ट्रिग्नोमेट्री, मैथ्स में पढ़ाया होगा सर ने, है ना। तो बस वही हमने बेटा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन लिया है साइन वाला, ठीक है। तो यहाँ पर हमने रेशियो बना दिया क्या, sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction. ठीक है, अब क्या करेंगे, एक काम करो ना बेटा, यहां पर जो हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस बनाया है तुम इसको आई वन मान लो, आई वन लिख दो, मान लो क्या लिख दो, मेरी बात समझो, ये अपन ना पहला एग्जाम्पल देख रहे हैं बेटा, स्नेल्स लॉ को समझने के लिए अपन ये पहला एग्जाम्पल देख रहे हैं, इसीलिए इस पहले एग्जाम्पल में जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बन रहा है उसको अपन क्या नाम रख रहे हैं, आई वन, और जो एंगल ऑफ Refraction यहाँ पर बन रहा है पहले एग्जाम्पल में उसको अपन क्या नाम दे रहे हैं, आर वन। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करा आपने, रेशो बनाया, अब इसी रेशो में यहाँ पर आई की वैल्यू रख दो, यानी कि sine I one by sine R two.
भाई एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पर कितना बन रहा है, आई वन, और एंगल ऑफ Refraction आर वन। अरे यहाँ पर आर टू मैंने क्यों लिख दिया, वेरी सॉरी, ठीक है। एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पर कितना बन रहा है, R one, angle of refraction कितना बन रहा है, आर वन, तो यहाँ पर हमने ये लिख दिया। और मान लो कि जब हमने इस रेशियो को सॉल्व किया तो वैल्यू कितनी आ गई, एक्स आ गई। देखो यहाँ पर हम स्पेसिफिकली नहीं बोल रहे हैं कि यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है या एंगल ऑफ Refraction, मतलब, अ, वैल्यू मैं आपको नहीं बता रही हूँ कि देखो बच्चों यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है ना वो 30 डिग्री है और एंगल ऑफ Refraction जो है वो 20 डिग्री है। यहाँ पर मैं आपको एग्जैक्ट वैल्यूज नहीं बता रही हूँ, बस इतना समझ लो कि लाइट आई, इंसिडेंट हुई, दूसरे मीडियम में आ गई, पानी में आ गई, ठीक है, Refraction हो गया, ये बन गया एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये बन गया एंगल ऑफ Refraction. फिर हमने क्या करा, ऐसा रेशियो बनाया, sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction का हमने रेशियो बना लिया। अब हम क्या करेंगे, इस रेशियो में ये वैल्यू पुट कर देंगे, तो sine I one by sine R one, और जब अपन ने इसको सॉल्व किया तो अपना आंसर कितना आ गया बेटा, एक्स आ गया। इतनी बात समझ में आई। अब देखो दूसरा एग्जाम्पल, ठीक है, अब देखो दूसरा एग्जाम्पल, दोबारा से हम क्या लेंगे बेटा, वही इंटरफेस ले लेंगे। और जैसा कि तुमको मैंने बताया मीडियम चेंज नहीं करने हैं। पहला मीडियम यदि एयर है और दूसरा वाटर है तो वो वही का वही रहेगा, कृपा करके मीडियम चेंज मत करना। अब क्या हुआ है, एक बार फिर से बेटा इंसिडेंट लाइट रे आई है और इंटरफेस पे आकर के गिरी है एक बार फिर से, मतलब लाइट भी जो है ना कतई वो है, क्या बोलते हैं, अ, ढीठ टाइप की है, मान नहीं रही है। एक बार फिर से, एक बार फिर से <laughs> आप बोल सकते हो कि इंसिडेंट लाइट रे आई है और इंटरफेस पे आकर के गिरी है। पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे हम क्या करेंगे, नॉर्मल ड्रॉ कर देंगे। आप बोलोगे कि मैम आपकी जो इंसिडेंट रे है वो थोड़ी सी टेढ़ी बनी, बेटा मैं क्या करूँ, मेरे पास स्केल नहीं है ना इसलिए, ठीक है। तो नॉर्मल बन गई। अब हम क्या निकालेंगे, यहाँ से रिफ्रैक्टेड रे निकालेंगे। निकाल ली, रिफ्रैक्टेड रे निकाल ली। अब यहाँ पर भी क्या बनेगा, angle of incidence between incident ray and normal. और यहाँ पर जो बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है, यहाँ पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है वो कितना है, आई टू। पहले वाले एग्जाम्पल में कितना बना था, angle of incidence I one और angle of refraction R one. दूसरे वाले एग्जाम्पल में, अ, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो कितना बना है, आई टू बना है, और एंगल ऑफ Refraction कितना बना, एंगल ऑफ Refraction बना है आर टू। अब क्या करेंगे, रेशियो यहाँ पर जो आपने बेटा बनाया था ना उसी रेशियो में अपन ये रख देंगे, तो कितना आ जाएगा, sine I two by sine R two. भाई रेशियो जो है वो तो अपना सेम चलेगा, sine, sine of angle of incidence तो sine of angle of refraction वो अपना सेम चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या रख दिया, sine I two by sine R two. और जब इस पूरे को हम बेटा सॉल्व करेंगे, रेशियो निकालेंगे, तो पता है वैल्यू कितनी आएगी, एक बार फिर से एक्स। आप बोलोगे कि मैम ये जो रेशियो की वैल्यू यहाँ पर आई है एक्स, ये तो पहले भी कहीं आई है, कहाँ आई है मैम? पिछले वाले एग्जाम्पल में भी तो आपने यही करा था कि इंसिडेंट रे आई, Refraction हुआ, ये रेशियो आपने बनाया है ना, sine I one by sine R one. जब इसको सॉल्व करा तो इस रेशियो की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स आ गई। अब आपने दोबारा वही काम करा मैम, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ बना था एग्जैक्टली वही एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ भी बना, और इसी कारण जो एंगल ऑफ Refraction यहाँ बना वही एंगल ऑफ Refraction यहाँ भी बना। और इसीलिए जब हमने एक बार फिर से ये रेशियो निकाला तो रेशियो की वैल्यू हमारे पास फिर से क्या आई है, एक्स आई है, है ना मैम? नहीं, यही तो ट्विस्ट है कहानी में बेटा। इसीलिए तो यहाँ पर मैंने अलग अलग एंगल ऑफ इंसिडेंस बनाया है। देखो ना, ये बना है एंगल ऑफ इंसिडेंस आई वन और ये बना है आई टू, यानी कि आई वन और आई टू बेटा बराबर बराबर नहीं है। अगर आई वन आई टू बराबर बराबर होते तो फिर मैं यहाँ पर भी आई वन ही लिखती ना, या सब कुछ हटा करके सिंपल आई ही लिखती कि हाँ एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, आई है। नहीं, आई वन आई टू लिखने का मतलब क्या है बेटा कि ये एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये एंगल ऑफ इंसिडेंस दोनों अलग अलग हैं। सिमिलरली आर वन और आर टू लिखने का मतलब क्या है कि ये एंगल ऑफ Refraction और ये एंगल ऑफ Refraction दोनों अलग अलग हैं। लेकिन जब हमने इनका ये sine I by sine R का रेशियो निकाला तो ये रेशियो कांस्टेंट आ रहा है, सेम आ रहा है। ऐसा मैं बोल रही हूँ क्या? नहीं बेटा, ऐसा स्नेल्स लॉ बोलता है। देखो जब अपन laws of reflection पढ़ते हैं तो हम ये बोलते हैं कि भाई एंगल ऑफ इंसिडेंस और angle of reflection, angle of incidence and angle of reflection दोनों बराबर बराबर होते हैं। मतलब कि वहां पर हमें Reflection केस, Reflection वाले केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस और आप बोल सकते हो कि एंगल ऑफ Reflection के बीच में एक यू नो रिलेशन मिल जाता है, एक रिलेशन मिल जाता है कि हाँ भाई जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा एग्जैक्टली उतना ही एंगल ऑफ Refraction होगा। लेकिन जब हम बात करते हैं बेटा Refraction की ना, तो Refraction में एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Refraction के बीच में कोई ऐसा हमें रिलेशन नहीं मिल पाता। Reflection में चीज़ें बहुत ईजी थी कि अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस 30 डिग्री है तो एंगल ऑफ Reflection भी कितना होगा, 30 डिग्री हो जाएगा। लेकिन Refraction में ऐसा नहीं होता ना, क्योंकि Refraction में in case of refraction angle of incidence and angle of refraction बेटा बराबर बराबर नहीं होते हैं। यही तो ट्विस्ट है। यहाँ पर मैं ये चीज़ लिखना चाहूँगी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Refraction बेटा यहाँ यहाँ बराबर बराबर नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते? क्योंकि प्रॉब्लम यहाँ पे क्या हो रही है कि लाइट जैसे ही दूसरे मीडियम में एंटर करती है वो अपने ओरिजिनल पाथ से खसक जाती है ना, डेविएट हो जाती है, बेंड हो जाती है, या तो नॉर्मल की तरफ बेंड होगी या नॉर्मल से दूर जा करके बेंडिंग होगी उसकी। तो क्योंकि यहाँ पर बेंडिंग हो रही है लाइट की ओरिजिनल पाथ से, तो बेटा जो एंगल ऑफ Refraction यहाँ पर बनता है ना वो इंसिडेंट, अ, क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस के बराबर नहीं हो पाता है। तो एक रिलेशन जो है ना बैठ नहीं पाता है एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Refraction के बीच में। और इसीलिए जो महान साइंटिस्ट थे वो जो है इसी में लगे रहे कि यार कुछ तो रिलेशन मिल जाए, कुछ तो रिलेशन मिल जाए। क्या रिलेशन मिला? वो बड़े मुश्किलों के बाद उनको ये समझ में आया कि भैया अगर हम दो, अ, जो पेयर है अपना मीडिया का, यदि हम उसको कांस्टेंट रखें, सेम रखें, तो जो रेशियो होगा ना sine of angle of incidence तो sine of angle of refraction, ये हमेशा कांस्टेंट देखने को मिलेगा, ये सेम रहेगा। चाहो तो आप एक और एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, एक और एग्जाम्पल ले लो। फिर से हम क्या बनाएँगे यहाँ पर बेटा, इंटरफेस बना देंगे। और जैसा कि मैंने बोला मीडियम चेंज नहीं होगा, यदि ये मीडियम एयर है तो ये दूसरा मीडियम वाटर ही होगा, ठीक है। क्या हुआ है, लाइट रे देखो आ रही है कुछ इस तरीके से, इंसिडेंट लाइट रे आ रही है, इंटरफेस पे स्ट्राइक कर रही है। पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे हमने क्या करा है, नॉर्मल ड्रॉ कर दिया है, या कुछ इस तरीके से लेके आ जाओ इसको, देखो ऐसे लाइट रे आ रही है, इंसिडेंट लाइट रे स्ट्राइक कर रही है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे हमने क्या करा, नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। और ये हमने बना दी क्या, रिफ्रैक्टेड रे। तो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल क्या बन जाएगा, angle of incidence. Refracted ray और नॉर्मल के बीच का एंगल क्या बनेगा बेटा, एंगल ऑफ Refraction. लेकिन यहाँ पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बन रहा है वो क्या बन रहा है, आई थ्री, और एंगल ऑफ Refraction जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, आर थ्री। अब निकालो क्या इनका ये ratio, sine of angle of incidence तो sine of angle of refraction का रेशियो निकालो, कितना आ जाएगा बेटा, तो sine I three by sine I R. जब ये रेशियो आप जब सॉल्व करोगे ना तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, दोबारा से एक्स आएगी। आप बोलोगे कि मैम पिछले दो एग्जाम्पल्स में भी तो एग्जैक्टली यही हो रहा था कि हम ये वाला रेशियो निकाल रहे थे, sine I by sine R का रेशियो निकाल रहे थे पहले वाले केस में, तो वैल्यू कितनी आई, एक्स आ गई। दूसरे वाले केस में भी वैल्यू कितनी आई, एक्स आई, और तीसरे वाले केस में भी वैल्यू कितनी आई है इस रेशियो की, एक्स ही आई है। मैम ये कैसे पॉसिबल है? तो बेटा यही तो रिलेशन है, यही तो रिलेशन है जो स्नेल्स लॉ बताता है। स्नेल्स लॉ ये बोलता है कि भाई अगर आपके पेयर मीडिया के सेम हो, वो अगर आप चेंज ना करो, तो चाहे इंसिडेंट रे जो भी एंगल बना करके नॉर्मल के साथ इसके ऊपर स्ट्राइक करेगी इंटरफेस पर, चाहे रिफ्रैक्टेड रे जो भी एंगल ऑफ Refraction बनाएगी, अ, नॉर्मल के साथ, इनका जो रेशियो होगा ना ये कांस्टेंट चलेगा।
मैं आपको ना एक और एग्जाम्पल से समझाती हूँ तो शायद आपको और बेहतर समझ में आएगा। कुछ बच्चों को हो सकता है कि अभी के अभी समझ में आ गया हो, और कुछ बच्चे ऐसे हों जो मैम अभी तक समझ में ना आ पा रहा हो उनको, तो आ जाओ एक बार फिर से देखो। इस बार मैं आपको वैल्यूज लिख करके बताती हूँ तो शायद आप रिलेट कर पाओ, ठीक है। गिवन पेयर ऑफ मीडिया अपने कांस्टेंट है, ठीक है। अच्छा आप बोलोगे कि मैम आप हमेशा एयर और वाटर ले रहे हो, इसका मतलब यह है कि केवल एयर और वाटर के बीच में ही स्नेल्स लॉ एप्लीकेबल है। तो बेटा ऐसा नहीं है, समझाने के लिए यहाँ पर मैं एयर और वाटर ले रही हूँ। तुम चाहो तो वाटर ग्लास ले सकते हो, वाटर ऑयल ले सकते हो, ऑयल ग्लास ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो, बस ध्यान ये रखना कि जो भी तुम फिर आ, मतलब दूसरे एग्जाम्पल्स लोगे ना, दूसरे तुम केस लोगे, एग्जाम्पल भी नहीं मुझे बोलना चाहिए, जो तुम और केसेस लोगे ना बेटा, उन और केसेस में भी तुमको वही दोनों मीडिया लेने होंगे, मीडिया चेंज मत करना बस। एंगल ऑफ इंसिडेंस कुछ भी हो सकता है, light ray, incident light ray आकर के इंटरफेस पे गिर सकती है नॉर्मल के साथ एग्जैक्टली कैसा भी एंगल बना करके, लेकिन मीडिया जो है वो सेम रखना है, ठीक है। चलो अब यहाँ देखो, इंसिडेंट लाइट रे आई, नॉर्मल हो गया पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे, ठीक है, ये हो गया क्या, रिफ्रैक्टेड रे अपनी निकल गई, ये बन गई क्या अपनी रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। ये हो गया एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये हो गया एंगल ऑफ Refraction. मान लो कि इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस बन रहा है थर्टी डिग्री का, मान लो कि इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस बन रहा है थर्टी डिग्री का। भाई यहाँ पर तो अपन ने वैल्यूज नहीं ली थी ना, यहाँ पर बस क्या था I one I one I one R one I two R two, है ना, ऐसे था। यहाँ पर अब मैं आपको वैल्यूज लिख करके बता रही हूँ कि मान लो कि यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना बना, थर्टी डिग्री का बना है, और एंगल ऑफ Refraction कितना बना है, बीस डिग्री का बना है। तो जब इनका अपन रेशियो निकालेंगे sine of angle of incidence तो साइन ऑफ एंगल ऑफ Refraction, तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, साइन थर्टी, है ना भाई। आई की जगह पे एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना बन रहा है, मैं बता तो रही हूँ थर्टी डिग्री बन रहा है, तो लिखो ना यहाँ पर sine thirty. Angle of refraction कितना बन रहा है, ट्वेंटी डिग्री ना, तो लिखो ना यहाँ पर साइन ट्वेंटी। तो इस पूरे को बेटा जब अपन सॉल्व करेंगे तो सपोज यहाँ पर हमारी वैल्यू कितनी आ गई, सपोज यहाँ पर हमारी वैल्यू आ गई वन पॉइंट टू। अब आप बोलोगे कि मैम साइन थर्टी साइन ट्वेंटी को सॉल्व करके वैल्यू वन पॉइंट टू नहीं आती। अरे ये सिर्फ समझाने के लिए बेटा बता रही हूँ मैं, मुझे भी पता है कि साइन थर्टी बाय साइन ट्वेंटी की वैल्यू वन पॉइंट टू नहीं आएगी, कुछ और आएगी, लेकिन समझाने के लिए क्योंकि मुझे एक वैल्यू भी चाहिए ना, इसीलिए यहाँ पर मैं क्या ले रही हूँ, वन पॉइंट टू ले रही हूँ, बस एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ, ठीक है। चलो अब अपन लेते हैं दूसरा केस। पेयर जो है मीडिया का वो अपन को सेम रखना है, एयर एंड वाटर। ये आ गई इंसिडेंट लाइट रे, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे हमने क्या करा, नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ये बन गई अपनी रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस ये रहा और एंगल ऑफ Refraction ये रहा। मान लो कि इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है, आ, इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है सपोज 60 डिग्री का। मान लो कि इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना बना है, 60 डिग्री का। मैंने क्या बोला था कि गिवन पेयर ऑफ मीडिया यदि सेम रखे जाएं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि light ray, incident light ray आकर के आ, कितना एंगल बना रही है नॉर्मल के साथ, रिफ्रैक्टेड रे कितना एंगल बना रही है नॉर्मल के साथ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो ये रेशियो होगा ना बेटा फिर वो कांस्टेंट ही रहेगा, ठीक है। चलो, और एंगल ऑफ इंसिडेंस क्योंकि यहाँ पे 60 डिग्री है तो मान लो कि यहाँ पर एंगल ऑफ Refraction कितना बन रहा है, 50 डिग्री का बन रहा है। मान लो एंगल ऑफ Refraction बना 50 डिग्री और एंगल ऑफ इंसिडेंस बना 60 डिग्री। अब हम क्या करेंगे, यही निकालेंगे रेशियो, तो sine I by sine R रख देंगे दोनों ही एंगल्स की, जो भी मतलब जितने जितने भी एंगल्स बन रहे हैं ना बेटा वो अपन रख देंगे। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना बन रहा है, 60 डिग्री, तो यहाँ पर अपन क्या रख देंगे, साइन 60। एंगल ऑफ Refraction कितना बन रहा है, 50 डिग्री, तो यहाँ पर अपन क्या रख देंगे, साइन 50। भाई जो जो बन रहा है एंगल वो रखते जाओ, साइन 60 बाई साइन 50। अब जब इस बेटा अपन रेशियो को सॉल्व करेंगे, यानी कि जब अपन साइन 60 और साइन 50 की वैल्यूज पुट करेंगे तो जो अपना रेशियो आएगा ना सॉल्व करके, जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, suppose one by two, sorry one point two. आप बोलोगे कि मैम ये वैल्यू तो यहाँ पर भी आई थी, हाँ आई थी, और यहाँ पर भी आ रही है, हाँ आ रही है, मैम ये कैसे पॉसिबल है, क्यों? क्योंकि मैम एंगल ऑफ इंसिडेंस तो यहाँ पे अलग अलग है ना। मैम यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस है 30 डिग्री और मैम यहाँ पर है 60 डिग्री। एंगल ऑफ Refraction भी यहाँ पर क्या है, अलग है, कितना है 20 डिग्री, यहाँ कितना है 50 डिग्री। तो फिर इस रेशियो की वैल्यू दोनों में सेम कैसे आ सकती है बेटा? वो इसीलिए आ सकती है क्योंकि माना कि दोनों केसेस में एंगल ऑफ इंसिडेंस अलग अलग है, तो बेटा एंगल ऑफ इंसिडेंस के ही प्रपोर्शन में एंगल ऑफ Refraction भी तो अलग है ना। सिर्फ ऐसा थोड़ी है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस अपन चेंज कर रहे हैं और एंगल ऑफ Refraction वही के वही है, कि यहाँ भी 20 वहां भी 20 आगे भी 20, नहीं। जो भी एंगल ऑफ इंसिडेंस बन रहा है बेटा, या जो भी एंगल इंसिडेंट रे बना रही है नॉर्मल के साथ, उसी के प्रपोर्शन में या उसी के रिलेशन में क्या होगा बेटा, रिफ्रैक्टेड रे भी बनाएगी एंगल नॉर्मल के साथ। कि यदि यहाँ पर बन रहा है क्या एंगल ऑफ इंसिडेंस 30 डिग्री, तो एंगल ऑफ Refraction क्या बनेगा, 20 डिग्री। कम क्यों बन रहा है यहाँ पर एंगल ऑफ Refraction? क्योंकि लाइट जो है बेटा वो रेयरर से डेंसर मीडियम में आ रही है ना, तो लाइट क्या होगी, रिफ्रैक्टेड रे नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगी, तो एंगल ऑफ Refraction छोटा ही बनेगा। अब अगर यहाँ पर क्या बन रहा है एंगल ऑफ इंसिडेंस 60 डिग्री, तो इसका मतलब ये नहीं कि एंगल ऑफ Refraction अभी भी उतना ही रहेगा 20 डिग्री, नहीं, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बनता है बेटा उसी के हिसाब से एंगल ऑफ Refraction बनता है। तो यहाँ पर क्या बनेगा, अलग बनेगा 50 डिग्री, लेकिन जो रेशियो आएगा ना ये वाला, वो कितना आएगा, सेम 1.2।
तीसरा अपन केस ले लेते हैं, फिर से वही एयर एंड वाटर मीडिया रहेंगे अपने। अब लाइट रे आई है, इंसिडेंट लाइट रे, और नॉर्मल के साथ इस बार उसने एंगल बनाया है, मतलब कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो बना है बेटा वो कितना बना है, 10 डिग्री। अरे मान लो, या चलो 10 छोड़ो, ट्वेंटी मान लो, 20 डिग्री। मानने में बेटा क्या जाता है तुम्हारा, मान लो ना कि इस बार जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बना है वो कितना है, 20 डिग्री है। नॉर्मल ड्रॉ करेंगे और रिफ्रैक्टेड रे यहाँ पर बना देंगे, और इस बार रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया है, मतलब कि जो एंगल ऑफ Refraction बना है वो कितना बना है, 15 डिग्री। मैंने क्या बोला कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होता है ना उसी के हिसाब से एंगल ऑफ Refraction भी बनता है, और इस केस में क्योंकि लाइट रेयरर से डेंसर मीडियम में आ रही है तो angle of refraction angle of incidence से छोटा ही बनेगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, एक बार फिर से ये रेशियो निकालेंगे, तो sine I by sine R, तो साइन आई की जगह पे अपन क्या रख देंगे बेटा, एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, 20 डिग्री, तो यहाँ पर लिखो साइन 20। एंगल ऑफ Refraction की कितनी वैल्यू है, 15 डिग्री, तो यहाँ पे लिखो साइन आर की जगह पे साइन 15, तो साइन 20 बाय साइन 15। अब मुझे पता है कि लिटरली जो वैल्यूज हैं साइन 20 और साइन 15 की रखोगे तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो अलग आएगी, लेकिन बेटा समझने के लिए बता रही हूँ वैल्यू कितनी आ गई फिर से एक बार 1.2। मेरी बात तुम लोग समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? कई बार बच्चे से बोलते हैं कि मैम वैल्यूज रखेंगे तो कुछ और ही आएगा। मुझे पता है वैल्यूज रखेंगे तो कुछ और ही आएगा, लेकिन तुम्हें समझाना है ना। एक्चुअली ये सब चीज़ें तो मैं उन बच्चों को समझा रही हूँ जिनको कि ये चीज़ समझ में नहीं आई है। जिसे ये समझ में आ गया है उसे ये समझने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये सिर्फ एडिशनल आप ये समझ लो कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैं आपको बता समझाने की कोशिश कर रही हूँ। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जो भी एंगल ऑफ इंसिडेंस बनेगा उसी के प्रपोर्शन में एंगल ऑफ Refraction भी बनेगा, और जब अपन ये sine I by sine R का रेशियो निकालेंगे तो वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी, अगर अपने जो पेयर है मीडिया के वो कांस्टेंट है तो। फोर्थ केस भी ले सकते हो, एयर वाटर, इंसिडेंट रे ने जो एंगल बनाया इस बार नॉर्मल के साथ वो कितना बनाया है, सपोज बनाया है फोर्टी डिग्री का, एंगल ऑफ Refraction कितना बना, 30 डिग्री का, लगाओ ये रेशियो निकालो, कितना आ जाएगा, साइन 40 by sine 30, solve करने पर कितना आ जाएगा बेटा, 1.2, फिर से 1.2। तो आप बोलोगे कि मैम इसका मतलब ये है कि अगर हमने given pair of media same रखे हैं तो चाहे कोई सा भी एंगल ऑफ इंसिडेंस और कोई सा भी एंगल ऑफ Refraction क्यों ना बन रहा हो, ये जो रेशियो होगा ना sine of angle of incidence to the sine of angle of Refraction, ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा। एग्जैक्टली यही मैं आपको समझाना चाह रही थी कि यहाँ पर बन रहा है आई वन, यहाँ पर बन रहा है आर वन, वैल्यू क्या आ गई रेशियो की एक्स। यहाँ पर बन रहा है एंगल ऑफ इंसिडेंस आई टू, यहाँ पर बन रहा है angle of Refraction R two, ratio, ratio की वैल्यू कितनी आ गई फिर से एक्स। तीसरे वाले केस में इंसिडेंट रे क्या एंगल बना रही है नॉर्मल के साथ आई थ्री, रिफ्रैक्टेड रे क्या एंगल बना रही है नॉर्मल के साथ आर थ्री, लेकिन जब इनका हमने ये रेशियो निकाला फिर से वैल्यू क्या आ गई इनके रेशियो की एक्स। तो यही मैं आपको स्टेटमेंट बताना चाह रही थी स्नेल्स लॉ का कि when the given pair of media are kept same then the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of Refraction will remain constant. ठीक है, लिख दूं यहाँ पे मैं the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of Refraction will remain constant provided the given pair of media, media are kept same. Given pair of media यदि सेम है तो फिर ये जो रेशियो होगा ना बेटा ये हमेशा कांस्टेंट चलेगा। ठीक है, इसको अपन शॉर्ट में ऐसे भी लिख सकते हैं, sine I by sine R constant. ठीक, चलो अब बेटा स्नेल्स लॉ यहाँ पर खत्म नहीं हुआ। तुम्हें लगता है कि अगर मैम स्नेल्स लॉ खत्म हो गया तो फिर बात ही क्या है? नहीं, स्नेल्स लॉ का एस, एक एस्पेक्ट आपको समझ में आ गया, एक फॉर्म आपको समझ में आ गया स्नेल्स लॉ का। अब बेटा इसी स्नेल्स लॉ का ना एक और फॉर्म होता है। एक फॉर्म तो ये हो गया, अब एक और फॉर्म होता है। क्या फॉर्म होता है स्नेल्स लॉ का? कि ये जो रेशियो होता है ना sine I by sine R का, बेटा ये रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर होता है। कौन सा रिलेटिव रिफ्रैक्टिव, कौन सा रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? सो ये रेशियो बराबर होता है Refractive index of medium 2 with respect to 1 के बराबर। मैंने क्या बोला, स्नेल्स लॉ के दो फॉर्म होते हैं। एक फॉर्म तो ये हो गया कि अगर given pair of media same है, ये है वो है, तो ये जो रेशियो होगा ये कांस्टेंट रहेगा। दूसरा फॉर्म क्या होता है, second form of Snell's law, second form कि ये जो रेशियो होता है sine i by sine r का, ये बराबर होता है refractive index of medium 2 with respect to 1 के बराबर। कांस्टेंट तो होगा, ये रेशियो कांस्टेंट तो होगा, लेकिन ये बराबर किसके होगा, है ना। गिवन पेयर ऑफ मीडिया को यदि अपन सेम रखें तो ये जो रेशियो है sine i by sine r का, ये कांस्टेंट तो होगा, लेकिन बराबर किसके होगा, ये बराबर होगा इसके refractive index of medium 2 with respect to 1 के बराबर। अब आप बोलोगे कि मैम मीडियम 1 क्या है, मीडियम 2 क्या है, तो बेटा मीडियम 1 वो है जहां से लाइट आ रही है और मीडियम 2 वो है जहां पर लाइट जा रही है। ये फिक्स करना पड़ेगा आपको। तो दो फॉर्म हो गए स्नेल्स लॉ के, एक ये वाला कि sine i by sine r का जो रेशियो है वो कांस्टेंट रहेगा अगर गिवन पेयर ऑफ मीडिया को हमने सेम रखा है तो, और दूसरा फॉर्म ये रहेगा sine i by sine r किसके बराबर होगा, refractive index of medium 2 with respect to 1 के बराबर। मीडियम 1 क्या है, जहां पर लाइट इनिशियली ट्रैवल कर रही थी। मीडियम 2 का क्या है, जहां पर लाइट आ गई है। ठीक है, अब तुमको पता है इसको अपन खोल भी सकते हैं। कैसे खोल सकते हैं, याद करो पिछला सेशन जब अपन ने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात करी थी और मैंने आपको बताया था कि जो लंबा सा स्टेटमेंट होता है ना कि refractive index of medium 2 with respect to 1, refractive index of medium 2 with respect to medium 1, इसको अपन, अ, लिखते कैसे हैं, ठीक है। तो विद रिस्पेक्ट टू के बाद जो मीडियम लिखा होता है बेटा, विद रिस्पेक्ट टू के बाद जो मीडियम लिखा होता है उस मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को अपन बाद में ही लिखते हैं। बाद में मतलब बेटा कहाँ, तो डिनोमिनेटर में, है ना। इसको अपन भाई refractive index of medium 2 with respect to 1, इसको अपन शॉर्ट में कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे कि refractive index of medium 2 with respect to 1। अब इसका अपन रेशियो कैसे बनाएंगे, तो विद रिस्पेक्ट टू के बाद जो मीडियम होगा ना उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को अपन बाद में लिखेंगे। बाद में कहाँ, डिनोमिनेटर में। तो डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, मीडियम 1 का, देखो ना विद रिस्पेक्ट टू के बाद कौन सा मीडियम लिखा हुआ है, मीडियम 1। तो मीडियम 1 का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा बेटा उसको अपन बाद में लिखेंगे, कहाँ, डिनोमिनेटर में, यानी कि एन वन। तो डिनोमिनेटर में क्या आ गया, मीडियम 1 का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो न्यूमरेटर में क्या आएगा, अरे जो बचा होगा, क्या बचा है, मीडियम 2 का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो लिखो ना यहाँ पर refractive index of medium 2। इसको अपन खोल करके तो ऐसे ही लिखेंगे ना कि refractive index of medium 2 with respect to 1।
इसको अपन और खोल सकते हैं कैसे? किसी भी मीडियम का बेटा एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपन कैसे निकालते हैं? किसी भी मीडियम का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपन कैसे निकालते हैं? वही रेशियो बनाते हैं। न्यूमरेटर में क्या आता है? लाइट की स्पीड इन एयर, और डिनोमिनेटर में क्या आता है? लाइट की speed in that particular medium. तो जहां आपने ये रेशियो बनाया बेटा क्या आ जाएगा? उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ जाएगा। तो अगर यहाँ पर मुझे कोई बोले कि भाई ये जो मीडियम टू का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, मीडियम टू का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसको खोल करके लिखो, या मीडियम टू का क्या करो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बनाओ, तो मैं कैसे बनाऊंगी? रेशियो है ना, न्यूमरेटर में क्या आएगा? फिक्स रहेगा लाइट की स्पीड इन एयर, और डिनोमिनेटर में लाइट की स्पीड इन मीडियम टू, है ना, लाइट की स्पीड इन मीडियम टू। तो सिमिलरली इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ कि sine I by sine R is equals to N two की जगह पे, मतलब सेकेंड मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की जगह पे बेटा मैं क्या लिख सकती हूँ? C by V two, light की स्पीड इन एयर बाय लाइट की speed in medium two, divided by, अब refractive index of medium one को मैं कैसे लिख सकती हूँ? क्या बनेगा फॉर्मूला? लाइट की speed in air by light की स्पीड इन मीडियम वन। तो एन वन की जगह पे मैं क्या लिख सकती हूँ? सी बाय वी वन। ये हो गया पूरा न्यूमरेटर, ये हो गया पूरा क्या डिनोमिनेटर। अब क्या करेंगे, इसको और सॉल्व करेंगे तो ये जो पूरा डिनोमिनेटर है बेटा ये ऊपर जाकर के उल्टा होकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि sine I by sine R is equals to C by V two, C by V two into, क्योंकि ये ऊपर जाकर के उल्टा होकर मल्टीप्लाई होगा, तो C by V two into V one by C. C काफी अजीब सा बन गया, ठीक है, चलो तो ये हो गया। अब अपन क्या करेंगे भाई, सी सी कॉमन आ रहा ना, तो नीचे वाला सी ऊपर वाला सी से कट जाएगा, बचेगा कितना? Sine I by sine R is equals to V one by V two, और यही बन जाता है स्नेल्स लॉ का दूसरा फॉर्म, ठीक है। और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, वी टू को यहां ले जाओ, साइन आर को यहां ले जाओ, तो ये क्या बन जाएगा, V two into sine I is equals to V one sine R. ये है बेटा स्नेल्स लॉ का दूसरा। एक फॉर्म तो आपको समझ में आ ही गया था कि भैया अगर गिवन पेयर ऑफ मीडिया हमने सेम रखे हैं, कांस्टेंट रखे हैं, तो जो sine I by sine R का जो रेशियो होगा इट विल रिमेन कांस्टेंट। दूसरा फॉर्म क्या बोलता है, दूसरा फॉर्म ये बोलता है कि भाई ये जो रेशियो होता है ना sine I by sine R का, ये बराबर किसके होता है, ये बराबर होता है refractive index of medium two with respect to one के बराबर।
मीडियम वन क्या है? जहां पर लाइट इनिशियली ट्रैवल कर रही थी। मीडियम टू क्या है? जहां पर लाइट अल्टीमेटली गई, है ना। तो ये ऐसे लिखेंगे अपन sine I by sine R R, R is equals to N, यानी कि refractive index of medium two with respect to one. इसको अपन रेशियो में कैसे लिख सकते हैं? Refractive index of medium two by, uh, refractive index of medium one. इन दोनों ही रिफ्रैक्टिव इंडाइसेस को अपन खोल के कैसे लिख सकते हैं? जैसे कि ये है refractive index of medium two, इसको अपन कैसे लिख सकते हैं? लाइट की स्पीड इन एयर बाय लाइट की स्पीड इन मीडियम टू। इसको अपन कैसे लिख सकते हैं? लाइट की स्पीड इन एयर बाय लाइट की स्पीड इन मीडियम वन। अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, ये डिनोमिनेटर है, ये ऊपर जाकर के पूरा होकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये सी से सी कट जाएगा, बचेगा कितना? Sine I by sine R is equal to V one by V two. इसको अगर अपन ने और फर्दर सॉल्व किया तो अपना आंसर कितना आ जाएगा, है ना, क्रिस क्रॉस कर दो तो V two into sine one is equal to V one into sine R. ये हो जाता है स्नेल्स लॉ का दूसरा फॉर्म। और कभी-कभी इसके ऊपर क्वेश्चंस बन जाते हैं। आप बोलोगे कि मैम ये क्यों पढ़ाया आपने, क्योंकि कई बार बेटा इसके ऊपर सवाल बन जाते हैं कि मान लो कि आपको angle of incidence, angle of refraction दिए हुए हैं, ठीक है, यानी कि आपके पास साइन आई और साइन आर आ जाएगा, और आपको ये भी बताया गया है कि भाई पहले वाले मीडियम में लाइट की स्पीड इतनी थी, तो निकालो क्या दूसरे मीडियम में लाइट की स्पीड, तो कैसे निकालोगे? इस फॉर्मूले से निकालोगे, ठीक है। चलो अब अपन रीड कर लेते हैं, आ जाओ। फर्स्ट लॉ तो क्या बोलता है सबको पता ही है, the incident ray, refracted ray and normal to the interface of the two media at the point of incidence all lie on the same plane. सब क्या करते हैं, सेम प्लेन पर लाई करते हैं, ठीक है। देन, uh, सेकेंड लॉ क्या बोलता है, the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction, ये जो रेशियो होता है ना sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction का, ये कांस्टेंट होता है for a given pair of media. This is also called Snell's law of refraction, ठीक। चलो ये बस बेटा वही सब चीजें तुम्हें समझाने की बात हो रही है और कुछ नहीं है, ठीक है ना। आ, हाँ, तुम चाहो तो जैसे कि यहाँ पर जो अपन ने लिखा है ना, ये इसको भी तुम कुछ ऐसे लिख सकते हो, इसको क्रिस क्रॉस कर दो, एन वन को यहाँ ले जाओ और साइन आर को यहाँ ले जाओ, तो ये ऐसे लिख जाएगा N one sine I is equals to N two sine R, ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों बेटा तुमको याद रखने होंगे, कुछ नहीं करा इस चीज को मैंने, मतलब ये, अ, अ, तुमको ये पता चल गया कि ये जो रेशियो ये बराबर होता है refractive index of medium two with respect to one के बराबर। इसको मैंने खोल दिया और खोल करके क्या करा, इसे क्रिस क्रॉस कर दिया, तो N one sine I one आ गया, sorry N one sine I आ गया is equals to N two sine R आ गया। और अगर वेलोसिटीज के टर्म्स में लिखना है तो ऐसा आएगा, ठीक है। चलो तो बस यहाँ पर वही चीज़ लिखी हुई है, एन वन, ये थीटा क्या है बेटा, ये थीटा वन क्या है, ये आई है, और थीटा टू क्या है, एंगल ऑफ Refraction है, ठीक है। चलो ये बेटा साइन जीरो, साइन थर्टी, साइन फोर्टी फाइव, सिक्सटी और, अ, क्या बोलते हैं नाइन्टी डिग्री की वैल्यूज़ हैं जो आपको याद होनी चाहिए। वैसे तो मैथ्स में तुम्हें याद करनी होगी और यहाँ पर भी करना पड़ेगा। चलो अब कुछ क्वेश्चंस बेटा हम सॉल्व कर लेते हैं, आ जाओ। The refractive index of glycerin is 1.46. What is the speed of the light in air if its speed in glycerin is 2.05 into 10 raised to power 8 meter per second? अच्छा, यहाँ पर बेटा, अ, आपको ग्लिसरीन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 1.46, और लाइट की जो स्पीड है ग्लिसरीन में वो भी आपको दी हुई है 2.05 into ten raise to power eight metre per second. Light की स्पीड बेटा आपको निकालनी है कहाँ, एयर में। तो कैसे निकालेंगे, जो फॉर्मूला होता है ना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला, वही लगा देंगे। यहाँ पर रख दो 1.46 इज इक्वल्स टू, हाँ जी, हम्म, बेटा यहाँ पर मेरे हिसाब से ना थोड़ी सी, okay let me reframe it. Question बेटा थोड़ा सा मैं चेंज कर रही हूँ, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन नहीं होना चाहिए था एक्चुअली, मैं क्वेश्चन चेंज कर रही हूँ बच्चों। क्वेश्चन ये रहेगा कि लाइट की जो स्पीड है ग्लिसरीन में वो आपको दी हुई है कितनी, 2.05 into ten raise to power, uh, eight metre per second, ठीक है, और लाइट की स्पीड इन एयर आपको पता ही है, नोन वैल्यू होगी है। आपको निकालना क्या है, ग्लिसरीन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है। क्वेश्चन थोड़ा सा मैंने रिफ्रेम कर दिया है, अब क्वेश्चन बिल्कुल सही बना है कि लाइट की जो स्पीड है ग्लिसरीन में वो इतनी है, एयर में आपको पता ही होगी। निकालो क्या, ग्लिसरीन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। कैसे निकालते बेटा किसी भी मीडियम का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? तो लाइट की स्पीड इन एयर बाय लाइट की speed in that particular medium. तो लाइट की स्पीड इन एयर तुमको पता होनी चाहिए कितनी होती है, three into ten raise to power eight metre per second. Glycerin में कितनी है, two point zero five into ten raise to power eight metre per second. क्या करेंगे बेटा, मीटर पर सेकेंड से मीटर पर सेकेंड गया, टेन रेज टू पावर एट से टेन रेज टू पावर एट गया, बचा कितना, three by two point zero five. अब इसको सॉल्व कर लो, डेसिमल हटा दो तो ऊपर आ जाएंगे दो जीरो, फाइव से काट दो, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव वन ज़ा फाइव। अब सिक्सटी बाय फोर्टी वन को बेटा सॉल्व करोगे तो मेरे हिसाब से वन पॉइंट कुछ आना चाहिए, है ना।
वन हो जाएगा nine five one, forty one into five यदि हम कर देंगे तो ज़्यादा हो जाएगा। फोर्टी वन इंटू फोर कर दो तो कितना आएगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर ज़ा सिक्सटीन, हाँ वन सिक्सटी फोर आ जाएगा, फोर ज़ा one sixty four, something like that. यानी कि इसको सॉल्व करोगे बेटा तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली वन पॉइंट फोर। तो ये आ जाएगा क्या, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लिसरीन। सवाल बेटा थोड़ा सा मैंने रिफ्रेम कर दिया है, ध्यान रखना कि दोनों मीडियम में लाइट की स्पीड आपको दी हुई है, एक में दी हुई है, एक, एक में आपको पता होना चाहिए, और हमने क्या करा उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल दिया कितना, लगभग लगभग वन पॉइंट फोर के बराबर। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं सिपाहियों। फर्दर सॉल्व करोगे बेटा तो फोर के बाद सिक्स भी आ जाएगा, पर वन पॉइंट फोर भी इनफ है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, अब यहाँ पर आंसर दिया हुआ है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कुछ देर के लिए हम ये छुपा लेते हैं। देखो, suppose a ray of light, angle of incidence कितना है thirty seven degree and angle of refraction कितना है twenty four degree. Find the refractive index. Okay, यानी कि यहाँ पर आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस दिया हुआ है थर्टी सेवन डिग्री का और आपको एंगल ऑफ Refraction भी दिया हुआ है कितना, ट्वेंटी फोर डिग्री का। आपको क्या निकालना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो आप बोलोगे कि मैम इन एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Refraction से हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे निकाल सकते हैं, तो याद करो ना स्नेल्स लॉ का दूसरा फॉर्म। भाई स्नेल्स लॉ का दूसरा फॉर्म क्या बोलता है, एक बात तो पहले मैं ये हटा दूं ब्लैंक स्लाइड। हाँ जी, स्नेल्स लॉ का बेटा जो दूसरा फॉर्म है वो हमको क्या बताता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Refraction और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बीच का रिलेशन ही तो बताता है। तो यहाँ पर आपको वही तो निकालना है, आ जाओ निकाल लेते हैं। Sine I by sine R is equals to refractive index of medium two with respect to one. Sine I, I की जगह पे क्या रखोगे बेटा, थर्टी सेवन डिग्री। आर की जगह पे क्या रख दोगे, ट्वेंटी फोर डिग्री रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर। ठीक है, अब साइन थर्टी सेवन की वैल्यू यहाँ पर आपको देखो गिवन है सवाल में, क्योंकि साइन थर्टी, फोर्टी फाइव, नाइन्टी ये वैल्यूज तो आपके सिलेबस में मैथ्स में आपको याद हो जाएंगी, लेकिन थर्टी सेवन, फोर्टी सिक्स, फोर्टी फोर ये वैल्यूज कौन याद रखेगा, तो वो सवाल में गिवन रहेंगी। ठीक है, तो साइन थर्टी सेवन की वैल्यू कितनी है, point six, point six. Sine twenty four की वैल्यू कितनी है, पॉइंट फोर। बेटा इसको सॉल्व कर लो, पॉइंट सिक्स बाय पॉइंट फोर को सॉल्व कर लो, टू से जाएगा, डेसिमल हटा दो, टू से जाएगा, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो ये आ जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो आपसे सवाल में निकालने के लिए बोला गया है।
तो इस तरह के बेटा सवाल आ जाते हैं स्नेल्स लॉ के ऊपर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। A beam of light passes from air into a substance X. If the angle of incidence is 72 degree and the angle of refraction is 40 degree, calculate the refractive index of substance X. मतलब वही है कि एयर से कहाँ आ रहा है, कहाँ से कहाँ आ रही है लाइट, एयर से सब्सटेंस एक्स में आ रही है। एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको गिवन है, एंगल ऑफ Refraction आपको गिवन है, आपको सब्सटेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, तो आसान है, है ना। साइन आई क्या बोलता है स्नेल्स लॉ का दूसरा form, sine I by sine R किसके बराबर होता है, refractive index of medium 2 with respect to 1। Medium 2 क्या है बेटा, जहां पर लाइट आ रही है। मीडियम 1 क्या है, जहां से लाइट आ रही थी। इनिशियली लाइट कहाँ थी, एयर में थी, तो एयर क्या हो जाएगा, मीडियम 1। और लाइट अल्टीमेटली गई कहाँ, सब्सटेंस एक्स में, तो ये हो जाएगा मीडियम 2, है ना। तो refractive index of medium 2 with respect to 1। तो साइन आई की जगह पे क्या रखेंगे, साइन, अ, 72 डिग्री, और साइन आर की जगह पे 40 डिग्री। साइन 72 की वैल्यू आपको गिवन है, देखो 0.951, 0.951। साइन आर की वैल्यू भी आपको गिवन है, साइन 40 डिग्री, साइन 40 डिग्री की वैल्यू आपको गिवन है, यहाँ पे गिवन है 0.642। अब इसको सॉल्व कर लेना बेटा, ठीक है। तो जो भी तुम्हारा आंसर आएगा तुम्हारी श्रद्धा से, वो कितना आएगा, 1.48। तो ये हो जाएगा सब्सटेंस एक्स की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू 1.48। आई बात समझ में? तो कुछ नहीं, इस तरीके के सवाल बन जाते हैं बेटा। तो तुम्हें ये जो दूसरा फॉर्म है स्नेल्स लॉ का, ये भी पता होना चाहिए। ये नहीं कि बस थ्योरी थ्योरी पढ़ ली और जब सवाल आ गया स्नेल्स लॉ पर न्यूमेरिकल वाला तो वो तुमसे बना नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है। चलो next, calculate the speed of light in water of refractive index four by three. तो बहुत ही बच्चों वाला सवाल है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है और लाइट की स्पीड आपको निकालनी है वाटर में, कैसे निकालोगे? कितना है refractive index, four by three. Light की स्पीड कितनी होती है एयर में, three into ten to power eight metre per second, और लाइट की स्पीड इन वाटर आपको निकालना है। 3 को यहाँ ले जाओ, डब्लू को यहाँ ले जाओ मतलब, और 4 को यहाँ ले आओ, तो 3 यहाँ गया और ये यहाँ गया, तो 4 इंटू लाइट की स्पीड इन वाटर, 3 3 से 9 सीधे लिख देती हूँ, into ten raise to power eight metre per second. इसको यहाँ ले जाओ डिनोमिनेटर में, तो लाइट की speed in water is equals to 9 into ten raise to power eight metre per second by 4। अब इसको सॉल्व कर लेना, 2 पॉइंट कुछ आ जाएगा, है ना, 2.25। तो 2.25 into ten raise to power, जगह नहीं है, साइड में लिख देती हूँ। लाइट की स्पीड इन वाटर बेटा कितनी आ जाएगी, 2.25 into ten raise to power eight metre per second. Okay चलो Next question, light travels from rarer medium 1 to denser medium 2. The angle of incidence and the angle of refraction are respectively इतने इतने। Calculate the refractive index of medium 2 with respect to medium 1. कैसे निकालेंगे? Sin I by sin R is equals to refractive index of medium 2 with respect to 1. भाई स्नेल्स लॉ का ये फॉर्मूला आपको हमेशा जीवन में याद रखना पड़ेगा। तो साइन आई कितना है बेटा? साइन आई है मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है 45 डिग्री, और एंगल ऑफ, uh, क्या बोलते हैं Refraction कितना है 30 डिग्री। तो साइन आई की जगह पे क्या लिखोगे? साइन 45 और साइन आर की जगह पे साइन 30। साइन 45 की वैल्यू क्या होती है? वन बाय रूट टू, और साइन 30 की क्या होती है? वन बाय टू। इसको सॉल्व करो बेटा, तो ये ऊपर जाकर के पूरा उल्टा होकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो one by root two into two by one, है ना, मतलब ये कितना हो जाएगा two by root two, two by root two, root two की वैल्यू कितनी होती है 1.4 टाइप की कुछ होती है, है ना। रूट टू की वैल्यू बेटा कितनी होती है 1.4 होती है, तो 1.41 करके इसको आगे सॉल्व करोगे बेटा तो कितना आंसर आ जाएगा तुम्हारा 0.707। ये आ जाएगी refractive index of medium 2 with respect to 1 की वैल्यू 0.707। क्लियर हुआ सबको? कुछ नहीं, बस sine I by sine R कर दिया है। साइन आई कितना है 45, साइन आर कितना है साइन 30, दोनों की वैल्यूज पुट कर दी, सॉल्व कर दिया, कितना आंसर आ गया 0.707। लेकिन सवाल बस यहीं खत्म नहीं होता, सवाल को दूसरा पार्ट क्या बोलता है, refractive index of medium 1 with respect to medium 2। अभी तक तो बहुत मामला आसान चल रहा था कि हाँ मैम मीडियम 2 वो है जहां पर लाइट आ रही है, मीडियम 1 क्या है जहां से लाइट आ रही है। तो फॉर्मूला क्या बनता है, sine of angle of incidence sine of angle of refraction is equals to refractive index of medium 2 with respect to 1। लेकिन अब हमें क्या निकालना है, अब हमें refractive index of medium 1 with respect to 2 निकालना है। मैम ये कैसे निकालेंगे, तो याद करो पिछला लेक्चर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला, मैंने आपको बताया था कि refractive index of medium 2 with respect to 1 के बराबर क्या होता है, इसका रेसिप्रोकल, यानी कि refractive index of medium 1 with respect to medium 2। ये रिलेशन बताया था कि नहीं बताया था, है ना, कि refractive index of medium 2 with respect to 1 किसके बराबर होता है, 1 by refractive index of medium 1 with respect to 2। तो अगर आपके पास ये है 0.707, तो आप इसका रेसिप्रोकल निकाल दो कि तो क्या आ जाएगा, refractive index of medium 1 with respect to 2, यानी कि एन वन टू कितना आ जाएगा बेटा, 1 बाय 0.707 के बराबर। इसको आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, अरे ओहो हो, एक छोटी सी बेटा दिक्कत हो गई है, वेरी सॉरी। ये जो वैल्यू है ये इतनी नहीं आएगी, ये मैंने उल्टा लिख दिया, ठीक है। जब आप टू रूट टू को सॉल्व करोगे तो आपकी वैल्यू एक्चुअली 1.41 आएगी, ठीक है, 1.41 आएगी। और जब आप इसका उल्टा करोगे तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.707। ये छोटा सा करेक्शन कर लेना, ठीक है। अब मैंने पूरा सॉल्व नहीं करा भाई, इतना तो बेटा आपको मैथ्स में मतलब आता ही होगा ना, इसलिए मैंने वो चीज़ छोड़ दी थी, ठीक है। तो यहाँ पर गलती हो गई बेटा, refractive index of medium 2 with respect to 1 की वैल्यू कितनी आई, 1.41, उसका उल्टा कर दो तो क्या आ जाएगा, refractive index of medium 1 with respect to 2 की वैल्यू यानी कि 0.707। चलो next question, how much time will light takes to cross 2 millimetre thick glass pane if refractive index of glass is 3/2। आप बोलोगे कि मैम टाइम यहाँ से कहाँ से आ गया? भाई आपसे ये बोला गया है कि ग्लास की क्या है, वो स्लैब है, पेन है, थिकनेस उसकी दी हुई है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसका दिया हुआ है, बताना है कि उसको क्रॉस करने में लाइट को टाइम कितना लगेगा। तो आप बोलोगे कि मैम टाइम के लिए कहाँ से निकालेंगे, तो बेटा बचपन में तुमने फॉर्मूला पढ़ा होगा, speed is equal to distance upon time का। तो यहाँ से अपन टाइम कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस अपॉन स्पीड से निकालते हैं। तो जैसे कि ये, अ, ग्लास की जो भी है स्लैब है, पेन है, इसकी थिकनेस तुमको कितनी दी हुई है, 2 मिलीमीटर है ना। तो यदि लाइट को इसको क्रॉस करना होगा, यदि लाइट को इसको क्रॉस करना होगा बेटा, तो 2 मिलीमीटर की थिकनेस को क्रॉस करना होगा, मतलब वो डिस्टेंस कितना ट्रैवल करेगी लाइट इस ग्लास के जो भी है पेन स्लैब जो भी है, इसको क्रॉस करने के लिए वो डिस्टेंस कितना ट्रैवल करेगी, 2 मिलीमीटर। तो डिस्टेंस तो आपके पास आ जाएगा 2 मिलीमीटर, इसको आप क्या लिख सकते हो, 2 into ten raise to power minus three metres, millimetre को मीटर में कन्वर्ट कर देना, ठीक है। तो अगर इसको क्रॉस करना है तो लाइट को इसकी थिकनेस के बराबर का डिस्टेंस ट्रैवल, ट्रैवल करना होगा, तो डिस्टेंस आ गया अपना। बची स्पीड, तो स्पीड कैसे निकाल सकते हैं, तो बेटा वो जो फॉर्मूला होता है ना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का, वहाँ से निकालो। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको कितना दिया हुआ है, 3/2। लाइट की स्पीड कितनी होती है एयर में, इतनी होती है, और लाइट की स्पीड इन, अ, ये ग्लास पेन कितनी होगी वो निकाल लो, ठीक है। तो ये 3 इस 3 से कट जाएगा, इसको यहाँ ले जाओ, इसको यहाँ ले जाओ, तो लाइट की स्पीड इन ग्लास पेन कितनी आ जाएगी, 2 into ten raise to power eight metre per second. अब यही स्पीड की वैल्यू आप कहाँ रखो, इस फॉर्मूले में रख दो। तो time is equals to distance कितना है, 2 into ten raise to power minus three metre, और क्या बोलते हैं ये, अ, हाँ, लाइट की स्पीड इन ग्लास कितनी है बेटा, 2 into ten raise to power eight metre per second.
थिकनेस कितनी होगी, डिस्टेंस कितना हो गया, two into ten to power minus three metre, और स्पीड कितनी हो गई लाइट की ग्लास पेन में, तो two into ten to power eight metre per second. अब क्या करेंगे बेटा, नीचे का टू ऊपर के टू से कट जाएगा, ठीक है, नीचे का मीटर ऊपर के मीटर से कट जाएगा, बचेगा कितना, बचेगा time is equal to ten raise to power minus three by ten raise to power eight और साथ में सेकेंड्स, सेकेंड्स। अब क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे बेटा, ten raise to power eight को ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पर ये पॉजिटिव है, ऊपर जाकर के नेगेटिव हो जाएगा, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो माइनस थ्री में माइनस एट ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, माइनस इलेवन, तो टाइम आ जाएगा बेटा ten raise to power minus eleven seconds. Two से टू कट गया, मीटर से मीटर कट गया, ten raise to power eight है उसको ऊपर ले जाओ तो ये पॉजिटिव से नेगेटिव हो जाएगा, नेगेटिव नेगेटिव प्लस हो जाएगा, तो आठ में तीन ऐड कर दो कितना हो जाएगा ग्यारह, साइन आ जाएगा नेगेटिव, तो टाइम कितना आ जाएगा ten raise to power minus eleven seconds. Okay और नॉट ओके? चलो भाई अब ये होमवर्क ले लो तुम लोग। चलो, a ray of light passes from air to glass, refractive index दिया हुआ है, at an angle of 30 degree, calculate the angle of refraction. आसान है, निकाल सकते हो, ठीक है, कि sine I by sine R is equals to, ये वैल्यू आपको दी हुई है 1.5, एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको दिया है, एंगल ऑफ Refraction निकालना है, निकाल लोगे? होमवर्क है, करके देखना। तो आज के इस सेशन के लिए बेटा बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, और अगले सेशन में हम क्या करेंगे, स्फेरिकल लेंसेज के कॉन्सेप्ट को शुरू करेंगे, है ना। Refraction पढ़ लिया है और आप बोल सकते हो कि laws of refraction पढ़ लिया है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़ लिया। अच्छा हाँ, ग्लास स्लैब का भी एक मैटर रह गया है, वो भी अपन कर लेंगे, लेकिन हाँ अगले सेशन से हम शुरू करेंगे क्या, स्फेरिकल लेंसेज को। और बस आज के लिए इतना ही। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके भी जाइएगा। तो मिलते हैं अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccess pathshala. Bye bye, have a great day.